हेलो बच्चों, I am Rashmi, your MathsTeacher. I hope you all are good. तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास क्लास टेंथ के Term 2 का सिलेबस कि Term 2 में हमारे कौन कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं और उसमें से कौन कौन से topic हमारे यहाँ पर डिलीट हुए हैं। तो बिल्कुल आप यहाँ पे देखो, फर्स्ट हमारा ये वही पांच यूनिट है। तो हमारे यूनिट नंबर वन में से Quadratic Equation chapter number four है, then AP chapter number five, then Circles chapter number ten, Construction chapter number eleven, Trigonometry में चैप्टर नंबर नाइन आ रहा है, एट आपका पहले आ चुका है, सम एप्लीकेशन ऑफ Trigonometry. और जो आपकी लास्ट यूनिट है मेंसुरेशन, उसमें आपका आ रहा है Surface Areas and Volumes chapter number thirteen, और एक लास्ट आपका आ रहा है चैप्टर नंबर फोर्टीन जो कि है आपका Statistics. ठीक है, तो ये हमारे टोटल सात चैप्टर आ रहे हैं। अब वन बाय वन चैप्टर हम देखते हैं कि कौन से चैप्टर में से कौन सा topic हमें यहाँ पर नहीं करना है। तो सीधा आप बुक के पास चलो, बुक में आप यहाँ पे टिक कर लो कि कौन इस बुक में हमें कौन से क्वेश्चन करने हैं, कौन से नहीं करने हैं। तो मेनली जो हमारा यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसमें से पूरा का पूरा आ रहा है। एक आपका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड नहीं आ रहा है, इसमें आपका कहीं पे भी क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड नहीं लिखा हुआ है वो, और एक आपका यहाँ पे लिखा हुआ है कि problems on equation reducible to quadratic equations are excluded. तो इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं ना जिसमें आपको कहेंगे कि सॉल्व करो x की पावर फोर प्लस x की पावर टू प्लस वन, इस तरह के जो x की पावर फोर वाले क्वेश्चंस जो होंगे वो आपके हटाएंगे। देखो इसमें लिखा हुआ problems on equations reducible to quadratic equations, तो जिन प्रॉब्लम को हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन में चेंज करना पड़ेगा वो आपके एक्सक्लूडेड हुई है। तो बहुत से लोग ये समझ रहे कि इसमें आपकी वर्ड प्रॉब्लम हट गई, तो वर्ड प्रॉब्लम नहीं हटी। यहाँ देखो situational problem based on quadratic equations related to day by day activity, तो ये आपकी यहाँ पर वर्ड प्रॉब्लम्स आएगी। तो सिंपल वर्ड प्रॉब्लम्स भी आ सकती है, थोड़ी टफ भी आ सकती है, तो हम यहाँ पे सारी वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो नाउ आप बुक में टिक करो। तो ये रहा हमारा chapter number four quadratic equation. तो वन बाय वन आप चाहो तो यहाँ पे लिख दो कि क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड ओनली यहाँ पे नहीं आ रहा है, बाकी सब कुछ हमारा यहाँ पर आ रहा है। तो ये फोर पॉइंट वन एक्सरसाइज आपको कंप्लीट करनी है, सारे एग्जाम्पल जो यहाँ पर एक वन टू सारे एग्जाम्पल आपको करने हैं, ये आपकी पूरी एक्सरसाइज। तो ये मैंने पुरानी बुक खरीदी थी तो बहुत ज्यादा ही गंदी हो रही है, ठीक है। फिर ये आपको एग्जाम्पल्स भी करने हैं। फिर नेक्स्ट आपकी फोर पॉइंट टू एक्सरसाइज ये भी हमें यहाँ पर पूरी की पूरी सॉल्व करनी है। तो ये जो स्टैंडर्ड वाले हैं वो यहाँ टिपिकल क्वेश्चंस भी हैं जो वर्ड प्रॉब्लम वाले वो कर लेना, और बेसिक वाले हैं जो सिंपल सिंपल यहाँ पे सॉल्व कर लेना। फिर नेक्स्ट आपके यहाँ पे देखो तो ये मेथड हमारा यहाँ से हट गया है, solution of the quadratic equation by completing the square, ये मेथड आपको यहाँ पे नहीं पढ़ना है। तो इससे रिलेटेड हमारा एक ही क्वेश्चन है, लेकिन उसी क्वेश्चंस को हम यहाँ पर अदर मेथड हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के यहाँ पे तीन मेथड है, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड है, फैक्टराइजेशन मेथड है, uh, या फिर वही फैक्टरिंग मेथड हो गया और एक आपका क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है जो कि आपका ये रहा। तो क्वेश्चन चाहे आपके सारे सॉल्व करो, इसमें आपका एग्जाम्पल एट जैसे आपको दिया हुआ है कि आप इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से सॉल्व करो, लेकिन हम इसको आ, दूसरे मेथड से सॉल्व करते हैं। तो आप इन सारे क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस करना, बस आपको ये मेथड यहाँ पे नहीं करना है। तो इससे रिलेटेड आपका सिर्फ ये फोर पॉइंट थ्री का क्वेश्चन है। फिर इसी क्वेश्चन को आपको यहाँ पे कहा है कि आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से सॉल्व करो, तो ये क्वेश्चन में इस मेथड से आपको सॉल्व नहीं करना, अदर मेथड से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो इस चैप्टर में से आपका सिर्फ एक मेथड जो है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड वो हटा है, बाकी इसमें से कुछ भी नहीं हटा। नाउ नेक्स्ट चैप्टर फाइव देखो। तो next arithmetic progression, arithmetic progression में से भी आपका सारा है, सिर्फ ये हटा है application based on sum of n terms of an AP are excluded. तो sum of n terms of an AP से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है वो यहाँ पर हटे हुए जहां पे ये अप्लाई करते हैं। तो ये रहा हमारा चैप्टर नंबर फाइव। तो आप यहाँ पर टिक करते जाओ, हमें फाइव पॉइंट वन एक्सरसाइज पूरी करनी है क्योंकि ये हमारी सिंपल जो हमारा ए एन फाइंड करना, टर्म फाइंड करने वाले के ऊपर है, तो ये फाइव पॉइंट वन एक्सरसाइज हमें पूरी की पूरी करनी है। और यहाँ तक जितने भी एग्जाम्पल है वन टू वो भी करने हैं। फिर आपका nth term of an AP, किसी भी एपी की एंथ टर्म फाइंड करने से रिलेटेड आपकी एक्सरसाइज नंबर टू है, तो ये भी हमें यहाँ पर पूरी की पूरी सॉल्व करनी है। ये बहुत बड़ी बड़ी एक्सरसाइज है लेकिन सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, एक फॉर्मूले से रिलेटेड है। तो यहाँ तक एग्जाम्पल नंबर टेन तक आपको सारा करना है। फिर ये पूरी एक्सरसाइज करनी है फाइव पॉइंट टू, ये पूरे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे करने हैं। फिर नेक्स्ट है आपका sum of first n terms of an AP. तो इसमें से आपके कुछ क्वेश्चंस कटेंगे क्योंकि ये topic के लिए आपको कहा था कि इसमें से कुछ प्रॉब्लम एक्सक्लूड हुई है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एग्जाम्पल फिफ्टीन तक तो सारा करना है, एग्जाम्पल सिक्सटीन के यहाँ पे आप क्रॉस लगा लो, एग्जाम्पल सिक्सटीन हमें नहीं करना है। इस तरह की जो सम ऑफ एन टर्म्स वाले क्वेश्चन है वो इसके अंदर है, तो ये हमें यहाँ पे नहीं करना, जिसमें हमें एपी खुद जनरेट करनी पड़ती है, तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे नहीं करना है। देन फाइव पॉइंट थ्री आपको वन से लेकर के और आपको फिफ्टीन तक, एग्जाम्पल हमने छोड़ दिया, वन टू लेकर के आपको यहाँ फोर्टीन तक पूरा का पूरा करना है। फिफ्टीन को क्रॉस कर दो, सिक्सटीन को क्रॉस कर दो, सेवनटीन कर दो, एटीन कर दो, ये सारी हमारी जो topic हमें कहा है उससे रिलेटेड है। तो जहां हमें एपी खुद जनरेट करनी पड़ती तो ये सारे के सारे नाइनटीन ट्वेंटी आप यहाँ पे क्रॉस कर दो। और ऑप्शनल एक्सरसाइज है तो ऑप्शनल एक्सरसाइज में आपको यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन करना है, सेकंड करना है और उसके बाद आप यहाँ पे थ्री फोर फाइव को क्रॉस कर दो। तो ये आपका यहाँ पर इजी इजी क्वेश्चन हो गया। तो बेसिक वाले चाहे भले तो ऑप्शनल एक्सरसाइज छोड़ देना, लेकिन स्टैंडर्ड वालों को ऑप्शनल एक्सरसाइज के क्वेश्चन करने हैं। नाउ नेक्स्ट चैप्टर देखो, नेक्स्ट चैप्टर है आपका Circles. तो Circles में से आपका कुछ भी डिलीट नहीं हुआ, ओनली दो थ्योरम है इसके अंदर। तो ये रहा हमारा चैप्टर नंबर टेन Circles। तो एक थ्योरम के रिलेटेड आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज है, तो ये थ्योरम नंबर आपकी ये रही टेन पॉइंट वन। तो टेन पॉइंट वन से रिलेटेड आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज है, देखो कितनी सिंपल है, फिल इन द ब्लैंक्स है, ऑब्जेक्टिव है, एक क्वेश्चन है, तो ये आपको पूरी की पूरी करनी है। और उसके बाद आपका यहाँ पे आपकी थ्योरम नंबर टेन पॉइंट टू है, इससे रिलेटेड आपकी यहाँ पे सेकंड एक्सरसाइज है। तो यहाँ हमें कुछ भी नहीं छोड़ना है, ये सारा का सारा ये रही टेन पॉइंट टू, तो इसमें हमारा यहाँ पर ये टोटल थर्टीन क्वेश्चन है, तो ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, तो ये आपको पूरा का पूरा सॉल्व करना है, इसमें कोई डिलीशन नहीं है। तो आप ये जो चैप्टर जहां स्टार्ट हो रहा है ना वहीं पे आप लिख दो कि नो डिलीशन, बाद में आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो यहाँ पे लिख दो नो डिलीशन, इसमें से कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है।
फिर नेक्स्ट आपका यहाँ पर है Circles हमारा हो गया कंस्ट्रक्शन। तो कंस्ट्रक्शन में सिंपल बहुत, बहुत कम क्वेश्चन आ रहे हैं, सात से आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, देखो वहां पर। तो फर्स्ट इसमें से आ रहा है division of a line segment. तो अगर आप चैप्टर जहां स्टार्ट हो रहा है तो उसमें आपका ये रहा division of a line segment. तो दो तरह से हम लाइन का लाइन का रेशियो में डिवाइड करते हैं। एक आपका फर्स्ट मेथड ये वाला है और सेकंड मेथड आपका इधर है। तो इससे रिलेटेड आपको कोई एग्जाम्पल नहीं दिया हुआ, ये सिंपल तरीका आपको यहाँ पे समझाया हुआ है। तो ये आपको कुछ नहीं करना, एग्जाम्पल नंबर वन आप क्रॉस कर देना, एग्जाम्पल नंबर आप यहाँ टू भी क्रॉस कर देना। इस लाइन सेगमेंट का डिवीजन का सिर्फ एक ही क्वेश्चन है जो कि आपका यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर वन, जो कि 11.1 एक्सरसाइज में है। तो 11.1 एक्सरसाइज का सिर्फ आपको एक क्वेश्चन करना है, बाकी पीछे जो भी सारे क्वेश्चन है वो ट्राइंगल से रिलेटेड है, तो इन सबको आप क्रॉस कर देना। ये टू से लेकर के सेवन तक हमें एक भी क्वेश्चन नहीं करना है। फिर नेक्स्ट topic आपका यहाँ पर है tangent to a circle from a point outside it. तो ये वाला जो है construction of a tangent to a circle, तो 11.2 एक्सरसाइज हमें पूरी करनी है। तो इससे रिलेटेड भी कोई एग्जाम्पल नहीं है, तो इस चैप्टर में एग्जाम्पल कोई भी नहीं करना है। 11.2 एक्सरसाइज पूरी करनी है जिसमें सेवन क्वेश्चन है। तो सेवन क्वेश्चन आपको ये करने हैं और एक क्वेश्चन वो करना है, एट क्वेश्चन करोगे और आपका चैप्टर क्या हो जाएगा पूरा खत्म। तो ये आप अगर अभी लेकर के बैठो ना तो तीन से चार घंटे में आपका पूरा का पूरा चैप्टर आप एक दिन में इसको कर सकते हो। एक दिन भी नहीं, ओनली तीन घंटे में इस चैप्टर को आप यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आपका सम एप्लीकेशन ऑफ Trigonometry, तो ये आपका चैप्टर नंबर नाइन है, जो Trigonometry आपने एट किया था उससे जस्ट आगे वाला। तो इसमें भी आपका कुछ भी डिलीट नहीं है। इसमें भले लिखा angle of elevation depression should be only, तो हमारी बुक में उतने ही है। Problem should not involve more than two right triangles, तो ऐसा कोई क्वेश्चन बुक के अंदर नहीं है जिसमें दो से ज्यादा राइट ट्रायंगल्स आपके वहां पे इन्वॉल्व हो। तो इस चैप्टर में भी आपके कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, ये आपको पूरा का पूरा सॉल्व करना है। सिर्फ एक एक्सरसाइज है, सारे एग्जाम्पल हमें करने हैं और सारे के सारे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं और डी पार्ट में आते हैं। तो सोलह तो इसके अंदर क्वेश्चन है और अगर आप यहाँ पे देखो तो इसके अंदर सेवन एग्जाम्पल है। तो सोलह और सात ये आपको यहाँ पे करने से ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो अगर आपको इसके इंट्रोडक्शन वीडियो देखोगे वो अच्छे से समझ में आ गया तो क्वेश्चन आप बहुत ईजी वे में इसको कर पाओगे। नाउ नेक्स्ट आप यहाँ पे देखो Surface Areas and Volume. तो Surface Areas and Volume के अंदर एक तो आपका कट गया है फ्रस्टम ऑफ कोन, इसके अंदर एक आपका फ्रस्टम कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं दिख रहा। और दूसरा आपका यहाँ से problems with combination of not more than two different solid be taken. तो इसके अंदर इस तरह के क्वेश्चन है ही नहीं जिसमें दो सॉलिड, दो से ज्यादा सॉलिड का कॉम्बिनेशन किया हो, तो ये फालतू यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसका मतलब इसमें से सिर्फ फ्रस्टम ऑफ कोन आपका कटा है, तो उसमें से मैं आपको बता देती हूँ कि कौन सी एक्सरसाइज आपको नहीं करनी। तो आप यहाँ पे ओपन करो चैप्टर नंबर थर्टीन तो ये हम जाते हैं थर्टीन के ऊपर। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट आएगा फोर्टीन तो ये रहा हमारा थर्टीन ठीक है? तो इसमें आपको थर्टीन पॉइंट वन पूरा करना है, फिर आपको यहाँ पर थर्टीन पॉइंट आपका ये टू पूरा करना है, इसे इसे जो भी एग्ज़ाम्पल हमारे चल रहे हैं एग्ज़ाम्पल सेवन ये सब साथ में करते जाना है। फिर आपका नेक्स्ट आपका conversion of a solid from one shape to another तो ये भी आपको करना है एग्जाम्पल नंबर एट करना है नाइन करना है टेन करना है थर्टीन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज आपको पूरी की पूरी करनी है। इसके बाद आएगा आपका आएगा topic फ्रस्टम ऑफ़ कोन तो ये आपको नहीं करना है। तो एग्ज़ाम्पल इलेवन तक आपको पूरा करना है, उसके बाद में आप एग्ज़ाम्पल नंबर ट्वेल्व को क्रॉस कर दो, फिर आप यहाँ पर एग्ज़ाम्पल नंबर आप थर्टीन को भी क्रॉस कर दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट topic था, लेकिन cbse ने हटा दिया। इसके फॉर्मूले भी बहुत लेंदी थे तो अच्छा हुआ हटा दिया कि आपके पास टाइम कम है कि इतनी बड़ी चीजें आप याद करो। तो एग्ज़ाम्पल नंबर फोर्टीन को काट दो और एग्ज़ाम और एक्सरसाइज आपकी जो थर्टीन पॉइंट फोर है उसको पूरा का पूरा इस तरह से क्रॉस मार दो, इसमें से एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। तो थर्टीन पॉइंट वन करना है, टू करना है, थ्री करना है, और इसमें से अगर आप यहाँ पे देखो तो ये आपका फ्रस्टम का कौन है, फ्रस्टम का क्वेश्चन है, ये आपका फ्रस्टम का क्वेश्चन है, ये आपका है। तो ये तीन आपको नहीं करने, बाकी आपको ये सारे क्वेश्चन करने हैं। और स्टैंडर्ड वालों के लिए ये चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लास्ट ईयर के पेपर देखोगे, क्योंकि आपका पेपर अगर सब्जेक्टिव होता है तो इसमें से एक क्वेश्चन आपको वहाँ पे जरूर मिलेगा। तो इसीलिए यहाँ पर ये दो क्वेश्चन तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, थ्री एंड आपका ये यहाँ पर फोर और ये वन। तो ये वन थ्री फोर आप जरूर यहाँ पे स्टैंडर्ड वाले तो आप इसको जरूर सॉल्व करके जाना। फिर नेक्स्ट आपका Statistics चैप्टर, तो Statistics हमारा ये रहा। तो इसमें से हमारा आ रहा है स्टेप डेविएशन मेथड जो है, हमारे पास मीन निकालने के तीन मेथड है। तो जो सबसे इजी मेथड मुझे लगता है स्टेप डेविएशन मेथड, वो यहाँ से हट गया। सिर्फ दो मेथड आपके आ रहे हैं, mean by direct method and assume mean method. तो मीन करना है, मीडियन करना है और मोड करना है। और इसमें से मीन का जो डायरेक्ट मेथड और अज्यूम मीन मेथड करना है, स्टेप मेथड नहीं करना है। तो आपको सिर्फ इसमें क्वेश्चन को ही नहीं छोड़ना है, लेकिन आपको जो ये क्वेश्चंस मीन निकालने के लिए कह रहे हैं ना, आपको उसमें स्टेप डेविएशन मेथड नहीं लगाना है। तो एग्जाम्पल वन कर लो, टू कर लो, मैं आपको बता देती हूँ। ये अज्यूम मीन मेथड है। अब इसके नीचे जो मेथड है ना वो आपका स्टेप डेविएशन मेथड है, ये सारा पेज नंबर 206 पे। तो ये वाला मेथड हमें यहाँ पर नहीं लगाना, ये रहा ना स्टेप डेविएशन मेथड। तो क्वेश्चन तो सारे करने भाई, मेथड तो हमारे पास अलग भी तो है, दो और मेथड है जिससे हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसीलिए हमें यहाँ पर क्वेश्चन सारे करने, लेकिन इस मेथड को नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो हम एक्सरसाइज यहाँ पर 15.1 पूरी करेंगे, सॉरी 14.1 हम पूरी करेंगे, लेकिन सिर्फ दो मेथड से करेंगे, डायरेक्ट मेथड और आपका अज्यूम मीन मेथड, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपकी मोड से रिलेटेड है, तो मोड हमारा मेथड में कुछ भी नहीं हटा है, तो मोड से रिलेटेड 14.2 एक्सरसाइज आपको पूरी करनी है। फिर नेक्स्ट आपका यहाँ पर है मीडियन, तो मीडियन से रिलेटेड हमारी यहाँ पर एक्सरसाइज है 14.3, तो वो भी हमें यहाँ पर क्या करनी है, पूरी की पूरी यहाँ पर सॉल्व करनी है। जो फ्रीक्वेंसी वाला हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालते हैं और इस तरह के क्वेश्चन थे ना, तो वो हमें यहाँ पे पूरा का पूरा करना है। तो 14.3 भी हमें यहाँ पे पूरी करनी है। अब इसके बाद हमें कुछ नहीं करना है। तो इसके लिए हमारे एग्जाम्पल कहाँ तक आ गया, हम एग्जाम्पल नंबर 8 तक पूरा करना है और एक्सरसाइज 14.3 करनी है, पूरी करनी है।
फिर इसके बाद ये जो आपका है टू जी टू एट नाइन पे graphical representation of cumulative frequency distribution, तो यहाँ से हमें कुछ नहीं करना, ये चैप्टर आपका बस यहीं तक आपको पढ़ना है, इसके बाद आपको जाना ही नहीं है। तो ये आपका यहाँ पे आप क्रॉस कर सकते हो, एग्जाम्पल नंबर नाइन काट दो, फिर आप यहाँ पे आपका एग्जाम्पल नंबर नाइन ही ओनली और नहीं है, ठीक है। और ये 14.4 एक्सरसाइज जो है ना, इस पे पूरा का पूरा बड़ा सा क्रॉस लगा लो, ये नहीं आएगी क्योंकि थोड़ी टफ भी थी और आप इतना कम टाइम में इनको नहीं पढ़ पाओगे। दो तरह के ग्राफ होते हैं, आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो ये भी आप यहाँ से हटा दो, 14.4 में से हमें एक भी नहीं पढ़ना, तो इसमें हमारा कोई ऑप्शनल एक्सरसाइज तो है नहीं। तो आप यहाँ पे देख लो, ये स्टेप डेविएशन मेथड जो ये वाला है, ये हमें यहाँ पे नहीं पढ़ना है, और जो आपकी ये ग्राफ वाला जो लास्ट एक्सरसाइज है वो हमें यहाँ पे नहीं पढ़नी है। तो सारा कुछ आपने टिक कर लिया, हो गया हमारा सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, एक स्ट्रेटेजी बनानी है। जो चैप्टर आप यहाँ पे देख लो, जैसे आपने टिक किए कि या ये तो पढ़ने में बहुत ईजी है, तो इन, इन जो पहले इजी इजी है, जैसे आपका आ, मैं आपको बताती हूँ, रुको। अभी आप एक बार जल्दी से 10 दिन के अंदर अगर अपने 2-3 चैप्टर करने चाहते हो तो आप Circles को पहले कर लो, बहुत छोटा चैप्टर है और बहुत इजी चैप्टर है, दो थ्योरम है तो भूलोगे भी नहीं, आराम से पता लग जाएगा कहाँ पे कौन सी थ्योरम लग रही है। Then आप कंस्ट्रक्शन कर लो, कंस्ट्रक्शन आपका एक दिन का काम है, ये इजीली हो जाएगा। तो तीन हो गया आपका, चार हो गया। अब ये चैप्टर भी बहुत ईजी है, जिन बच्चों को ट्रिग्नोमेट्री सही लगता है, जिनको टफ नहीं लगता, क्योंकि एक ट्राइंगल से रिलेटेड सारा का सारा चैप्टर है, ट्राइंगल फिगर बनाने आपको समझ में आ गया तो बहुत ईजी हो जाएगा। तो पहले Circles कर लो, कंस्ट्रक्शन कर लो और Statistics कर लो। मीन मीडियन मोड से रिलेटेड आपकी एक्सरसाइज है, थोड़ा सा कैलकुलेशन में टाइम लग जाता है, लेकिन आप प्रैक्टिस करोगे तो वहां पे भी आपका इजी हो जाएगा। तो मैं ये मानती हूँ कि इस एक हफ्ते के अंदर आप चैप्टर नंबर टेन कर सकते हो, इलेवन कर सकते हो और चैप्टर नंबर आपका फोर्टीन कर सकते हो। तो ये तीन चैप्टर आप इजीली यहाँ पे जल्दी से कर सकते हो। फिफ्टीन जनवरी तक आपको कैसे भी करके आपका सिलेबस कंप्लीट करना है ताकि आप आगे रिवाइज कर सको। तो आप स्ट्रेटेजी बनाओ, तीन चैप्टर मैंने आपको बता दिया, ये थोड़ा सा टाइम लेने वाले हैं, ये वाला ये वाला, क्योंकि थोड़े वर्ड प्रॉब्लम में आपको समझने में टाइम लगता है, तो इसमें भी वर्ड प्रॉब्लम है, इसमें भी है, Surface एरिया वॉल्यूम भी इजी है। तो आप यहाँ पर आ, पहले आप टेन कर लेना, इलेवन कर लेना, फिर आप यहाँ पे फोर्टीन कर लेना, फोर्टीन के बाद आप थर्टीन आ जाना, क्योंकि ये भूलने वाले चैप्टर नहीं है। आप ये इनको एक बार कर लोगे ना तो इतनी इजीली हम उनको भूलते नहीं है। जबकि हम ये वाला चैप्टर, ये वाला और ये वाला, ये आप थोड़ा सा भूल जाते हो, कंफ्यूज हो जाते हो। तो अपनी स्ट्रेटेजी बना करके और इन चैप्टर्स को कंप्लीट करो ताकि फटाफट हम बाद में रिविजन स्टार्ट कर सकें। जितने भी आपके यहाँ पर चैप्टर्स आ रहे हैं उनके वीडियो के, जो भी वीडियो मैंने इनके वीडियो पूरे अपलोड कर रखे हैं यूट्यूब पे, तो उनके वीडियो के लिंक जो NCERT बुक के सोल्यूशन वीडियो के लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहां पे जा करके और उनको देख करके सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको इन चैप्टर्स के पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए फ्री में, तो आपको मैं उसके लिए आपको MathsTeacher डॉट ब्लॉग पे जाना है, या मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से जाकर के आप नोट्स ले सकते हो। Thank you and all the best for term two exam.